हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सबका teams4win में बात करने वाले हैं। देखो अपना जो आज का मैच है किस किस के बीच में, इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, दो बड़ी टीम्स के बीच में मैच होने वाला है। अब क्या कुछ इस मैच के रिलेटेड प्रेडिक्शंस रहती है, क्या आज के लिए टीम बन सकती है और कौन-कौन से प्लेयर्स है जो निकल कर आएंगे। क्योंकि जब हम इंडिया ऑस्ट्रेलिया की टीम बनाने जाते हैं ना तो ऐसा लगता है यार ये भी मेन प्लेयर है, ये भी मेन प्लेयर है, नहीं इसको भी रख लेना चाहिए, बट अल्टीमेटली अपने को पिक करने ग्यारह, तो वो कौन से ग्यारह बेस्ट हो सकते हैं आज के लिए, ठीक है, जिन जो आपको जिता कर जाएंगे आपकी टीम्स में। एंड क्या ग्रैंड लीग की प्रेडिक्शंस रहेंगी, सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को आखिर तक देखना, साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जिन्होंने फटाफट से कर लो, और Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। एंड बाकी आपको मैं आगे ये भी बताने वाला हूँ कि कैसे आप एक रुपये में, अगर सिर्फ एक रुपये में एक करोड़ का मौका आपको कैसे मिलेगा जीतने का, ठीक है। विश्वास नहीं हो रहा ना, बट आगे बताऊंगा वीडियो में, तो ध्यान रखना। एंड अभी चलते हैं अपने मैच के ऊपर सीधा, ठीक है। M A Chidambaram stadium Chennai में होगा मैच, जितना इंटरेस्टिंग मैच उतना इंटरेस्टिंग ग्राउंड है ये। और दो बजे इस मैच की हेडलाइन इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया। भाई यहाँ पर हो चुके हैं 22 मैचेस, 14 जीते बैटिंग फर्स्ट ने, 8 मैच ऐसे हैं जो यहाँ से बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीते। स्कोरिंग पैटर्न की बात करूँ तो नॉर्मली जो यहाँ पर स्कोर बनता है वो 250 से 300 के बीच में बनता है, ठीक है। हालांकि 300 से ऊपर भी 3 बार गए, बट 22 में से 3 बार 300 से ऊपर स्कोर जाना बहुत कुछ अच्छा तो है नहीं, ठीक है। तो 250 टू 300 के बीच में ही आज आपको टोटल है जो वो देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर कोई भी टीम मान लो 270, 280 बना देते ना, वो टोटल कॉम्पिटिटिव है, मतलब वो टोटल डिफेंड हो सकता है अगर अच्छी बॉलिंग होती है कहीं ना कहीं। पिछले कुछ मैचेस की बात करें, अभी हुआ था ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च को, अ, 2023, जिसमें देखो ऑस्ट्रेलिया 269 पर ऑल आउट हुई और इंडिया 248 पर ही ऑल आउट हो गई थी। तो मतलब देखो 269 का टारगेट भी यहाँ पर चेज हो, अ, डिफेंड हो गया था। 7 विकेट पेस के थे, 11 विकेट स्पिन के थे, टिपिकल चेन्नई पिच जहाँ पर स्पिनर अच्छा करते हैं। बाकी 2019 का मैच है, वेस्ट इंडीज, अ, इंडिया ने 287 बनाए थे, वेस्ट इंडीज़ ने चेज कर दिया था। 9 विकेट पेस के थे, स्पिन का एक भी विकेट नहीं था। ये बहुत कम दिखता है ऐसी चीज़ है। और एक और जो इंटरेस्टिंग चीज़ है ना, इन चारों मैचेस में जो मैंने नोटिस की कि इंडिया के स्पिनर्स को तो विकेट मिल रहे हैं, बट जो दूसरी टीम है, जैसे यहाँ पर आप देखोगे ऑस्ट्रेलिया ने कितना विकेट निकाला स्पिन का, 1 विकेट, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे साउथ अफ्रीका ने स्पिन के कितने विकेट, 0। यहाँ पर देखोगे वेस्ट इंडीज़ ने कितना निकाले, 0। जबकि अगर मैं इंडिया की बात करूँ, इंडिया ने स्पिन के 4 विकेट लिए, इंडियन स्पिनर्स ने 5 विकेट निकाले, इंडियन स्पिनर ने 6 विकेट निकाले स्पिन से। तो इंडिया के स्पिनर तो यहाँ पर अच्छा करते हैं, बट जो दूसरी टीम के स्पिनर हैं उनका ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते, ठीक है। बट ऑस्ट्रेलिया जब लास्ट टाइम खेली थी तो उनके स्पिनर्स भी काम में आ ही गए थे। बाकी अगर बात करें पिछले 4 मैचेस में जो विकेट्स रहे हैं, ओवरऑल जो विकेट है वो 37 विकेट पेसर्स के हैं, 21 विकेट स्पिन के हैं। स्पिन की बात करूँ पहली इनिंग में अच्छा है और सेकंड इनिंग में है 15 विकेट, जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता है ना वैसे वैसे यहाँ पर स्पिनर के लिए थोड़ी जो, अ, मदद है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा होती जाती है।
तो आई थिंक बैटिंग फर्स्ट करना ज़्यादा अच्छा ऑप्शन रहता है वैसे यहाँ पर। अब टीम का देखना पड़ेगा क्या है क्या नहीं। बाकी पेसर्स की बात करें, फर्स्ट इनिंग में 25, सेकंड इनिंग में है यहाँ से मात्र और मात्र उनके नाम 12 विकेट्स। तो ये तो हमारे भाई पिछले चार मैच की जो पूरी कहानी है, तो पिच समझ में आ गई। ऑस्ट्रेलिया हो चाहे इंडिया, आई थिंक अगर बैटिंग फर्स्ट कोई भी टीम करती है वो टू सेवेंटी टू एटी तक जा सकती है और उस टारगेट को डिफेंड भी कर सकती है। स्पिनर्स अच्छे रहेंगे और मोस्टली जो इंडिया के स्पिनर है वो ज़्यादा बढ़िया रह सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया के पेसर्स काम में आ सकते हैं। अब आ जाते हैं अपना नेक्स्ट निकल कर प्लेइंग इलेवन पर, बट उससे पहले मैं आपको बता दूं कि भाई आपके पास में आज जीतने को है एक करोड़। और नॉर्मली क्या होता है जब एक करोड़ जीतने होता है तो एंट्री फीस कितनी होती है, चालीस रुपये, पचास रुपये, साठ रुपये, सत्तर रुपये। बट आपको My11Circle जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, डाउनलोड कर लेना। तो वहाँ पर आपको आज के लिए जो एंट्री फीस मिलने वाली है एक करोड़ रुपए जीतने के लिए, वो है सिर्फ और सिर्फ एक रुपये, ठीक है, बहुत कम है ना। हाँ, तो फ़ायदा उठाओ इस चीज़ का। डिस्क्रिप्शन में लिंक है My11Circle का, फटाफट से जाके डाउनलोड कर लो। एंड जब आप रजिस्टर करोगे तो उसके एक घंटे तक आपको ये एंट्री फीस मिलेगी, तो ध्यान रखना। और ये सिर्फ आपके लिए है, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से ही डाउनलोड करना एंड एक घंटे के अंदर अंदर ज्वाइन कर लेना मैं ग्रैंड लीग को, ठीक है, क्योंकि तब मिलेगी, बाद में एंट्री फीस फिर बढ़ जाएगी, फिर मेरे को नहीं बोलना, है ना। बाकी देखो आपके लिए यहाँ से ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश का भी ऑफर है, डिस्क्रिप्शन में ही मैंने deposit कोड दिया हुआ है, तो वो कोड भी यूज़ कर लेना deposit करते वक्त। फर्स्ट deposit जो होगा आपका उस पर आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश देखने को मिलेगा, मतलब बीस परसेंट आपको बढ़ के मिलेगा आपका पैसा। आए देखो फ़ायदा उठा सकते हो बढ़िया तरीके साथ साथ पंद्रह सौ का कैश बोनस भी मिल रहा है, तो बहुत सारी चीज़ें। और डेली यहाँ पर जो प्राइजेज है वो चेंज होते रहते हैं, ठीक है, कभी करोड़ रुपए मिल रहे हैं, कभी आपको बहुत अलग-अलग चीज़ें मिल रही हैं, लाइक ट्रिप्स हो गई लंदन की, दुबई की, एंड बाकी गाड़ी हुई, बंगला हुआ, फ्लैट हुआ, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। बाकी देखो बात करें अपना सीधा प्लेइंग इलेवन की, इंडिया की तरफ से जो रह सकते हैं। अब इंडिया की तरफ से एक जो न्यूज़ आई थी वो ये थी कि शुभमन गिल का खेलना डाउटफुल है। हालांकि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें बोला था कि शुभमन गिल कहीं ना कहीं ठीक फील कर रहे हैं अभी के लिए, हो सकता है खेल जाए। तो सीधी बात है, शुभमन गिल खेलेगा, ईशान किशन की जगह पर आएगा, और कोई चेंज आप आ, मेरे को नहीं लगता है यहाँ प्लेइंग इलेवन में होने वाला है। इंडिया जो है तीन स्पिनर्स के साथ में खेल सकती है, जडेजा, अश्विन, सिराज। अब सॉरी जडेजा, अश्विन एंड कुलदीप यादव, ठीक है, सिराज और बुमराह यहाँ से जो है आपको पेसर्स का रोल प्ले करते हुए दिख सकते हैं। अब यहाँ पे है कि शमी को अगर जगह देनी है तो किसी ना किसी स्पिनर को हटाना पड़ेगा, और हमें और पूरी इंडियन टीम को मैं बोलूँगा सबको ही पता है कि चेन्नई में जो है स्पिनर अच्छा करते हैं, ठीक है, तो हटाने के सवाल भी यहाँ पर सिर्फ अश्विन का आता है, और अश्विन तो भाई चेन्नई के पिच पर अच्छा कर सकता है, तो आई डोंट थिंक शमी को इस मैच में मौका मिल सकता है। बट अगर मिल गया तो मैं कप्तान बनाने वाला हूँ, क्योंकि शमी हाईएस्ट विकेट टेकर है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के मैचेस में, ठीक है भाई, सब बढ़िया विकेट निकालते हैं। बाकी सिराज और बुमराह आपको एज अ पेसर देखने को मिलेगा। बाकी पूरी प्लेइंग इलेवन की बात करें, रोहित शर्मा है हाल फिलहाल तो कहीं ना कहीं रोहित शर्मा फॉर्म में देखने को मिला है, जो फॉर्म वो थोड़ा टाइम से गायब था अब थोड़ा देखने को मिल रहा है। और वर्ल्ड कप में तो रोहित शर्मा वैसे ही चमका था पिछली बार भी, इस बार भी उम्मीद रहेगी। ईशान किशन है, बहुत ज़्यादा भरोसा वैसे मेरे को ईशान किशन पर नहीं है, बट फिर भी शायद तीस पैंतीस रन बनाकर चला जाएगा और फिर अपनी जो विकेट है वो स्टार्क के नाम, ठीक, ऐसा हो सकता है। एंड बाकी यहाँ से विराट कोहली है जो काफ़ी हद तक सेफ पिक बनेंगे। अभी ये भी काफ़ी अच्छी फॉर्म में देखने को मिले, रिसेंटली में एक सेंचुरी भी बनाई थी 122 रन। उसके बाद में श्रेयस अय्यर जब से आया है बंदा तब से कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर रहा है, सेंचुरी आ गई, 48 आ गए, ठीक है। बाकी उसके बाद में केएल राहुल है, 5 नंबर पर केएल राहुल भी अच्छा करता हुआ दिखा है। तो आपके लिए कहीं ना कहीं रोहित शर्मा, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, केएल राहुल आपके लिए सेफ पिक बनते हैं आपके बैटर सेक्शन से। उसके बाद में हार्दिक पांड्या डिसेंट परफॉर्मर, मिस करना पड़े तो एक ऑप्शन आपके पास में रहता है। हालांकि हार्दिक पांड्या ठीक पिक है, ले लेना चाहिए एज एन ऑलराउंडर है, बट उसके लिए फिर आपको बॉलर्स में से किसी पर रिस्क लेना पड़ेगा क्योंकि आप सबको नहीं ले पाओगे। जैसा मैंने शुरुआत में बोला था कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच है ना, तो सारे ऐसे लगता है कि मेन प्लेयर से रख लेने चाहिए, बट आपको टीम से किसी ना किसी को तो हटाना पड़ेगा। देखो बैटर सेक्शंस में से आप रिस्क ले सकते हो ईशान किशन के ऊपर, आप रिस्क ले सकते हो अय्यर के ऊपर, ठीक है, क्योंकि विकेट कीपर से केएल राहुल और बाकी रोहित शर्मा, विराट कोहली तो बिल्कुल ही सेफ चॉइस बनते हैं। जब ऑलराउंडर्स की बात आती है तो उसमें जड्डू और हार्दिक पांड्या दोनों में से किसी एक को लेना पड़ेगा। अब पिच कहीं ना कहीं स्पिन को सपोर्ट करती है तो मैं जडेजा की तरफ ज़्यादा जाना चाहूँगा। हार्दिक पांड्या का वर्ल्ड कप रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा बेहतर नहीं है, तीस के तकरीबन, तीस पैंतीस के तकरीबन एवरेज रहता है। और उसके बाद में यहाँ से अश्विन अगर रखना चाहो रख सकते हो, सामने एक दो लेफ्ट हैंडर्स भी है। उसके बाद में सिराज है, कुलदीप यादव, बुमराह। कुलदीप यादव काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए बन सकता है, ठीक है, अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया भी अच्छा करता है। और साथ ही साथ अगर आप रिसेंट फॉर्म पर नज़र डालोगे तो भाई क्या मैचेस निकाले पिछले तीन, तो पाँच विकेट, चार विकेट, दो विकेट, उससे पहले विकेट लेस है, फिर दो एक चार तीन विकेट है, तो अच्छी खासी फॉर्म में कुलदीप यादव चल रहा है। और जब यहाँ से स्पिन को मदद मिलेगी तो कमाल कर सकता है। उसके बाद में आते हैं ज़रा इंडिया की तरफ से, वैसे बॉलर छः यूज़ होने वाले हैं, बुमराह, कुलदीप यादव, सिराज, अश्विन, जडेजा और हार्दिक पांड्या, ठीक है, छह बॉलर्स यूज होंगे। बट जो मेरे को लगता है स्पिनर्स अपने पूरे कोटा कर सकते हैं, सिराज, बुमराह और यहाँ से पांड्या तकरीबन बीस बाईस ओवर आपको डालते हुए दिख जाएंगे मिलकर। बाकी इंडिया की तरफ से बेंच में कौन कौन है, शुभमन गिल खेलता है तो कहीं ना कहीं लेने लायक पिक तो जरूर रहेगा क्योंकि रिसेंट फॉर्म भी शुभमन गिल का अच्छा देखने को मिला है। उसके बाद में मोहम्मद शमी है, देखो शमी या सिराज कोई एक खेलेगा और मेरे को लगता है अभी इंडियन टीम की परफॉर्मेंस है, अ, मोहम्मद सिराज की तरफ। बाकी सूर्य कुमार और ठाकुर को यहाँ से मौका मिलने के चांसेस बिल्कुल ही कम रहने वाले हैं। उसके बाद में आते हैं ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग इलेवन के ऊपर, तो ऑस्ट्रेलिया माइटी ऑस्ट्रेलिया अब दिखाएगी अपनी पूरी प्लेइंग इलेवन बढ़िया तरीके से। बस इनकी टीम में एक इंजरी है ट्रेविस हेड को लेके, ठीक है, अगर वो होता तो फिर आपको ओपन करता हुआ दिखता, बट अभी वो नहीं है। तो यहाँ से डेविड वार्नर और मिचेल मार्श आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे, जिसमें दोनों ही अभी के लिए स्पेशली वार्नर की फॉर्म बहुत बढ़िया चल रही है, मार्श फिर भी थोड़ा एक मैच में चल रहा है, एक में फ्लॉप हो रहा है, उतना कंसिस्टेंट नहीं है रन बनाने को लेकर, ठीक है। यहाँ पर देखो फोर्टी सेवन, फिर दो मैच फ्लॉप हुआ, फिर उनतीस बनाए, फिर फ्लॉप, फिर सेवेंटी वन, फिर फ्लॉप, और अभी जो लास्ट ओडीआई हुआ था इंडिया ऑस्ट्रेलिया को उसमें 96 बनाए थे। बाकी स्टीवन स्मिथ अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया भी अच्छा खेलता है भाई, वर्ल्ड कप में भी अच्छा खेलता है, सेफ पिक बनता है आपकी टीम के लिए।
लबुशन आज के लिए वो मेरे को लगता है गेम चेंजर हो सकता है, अश्विन से बच के रहे बस। अगर कोई आउट कर सकता है तो आई थिंक कि अश्विन लबुशन को लेके जा सकता है आज के लिए, चांस है, क्योंकि ये जो दो मैचेस आप देख रहे हो ना, इन दोनों ही मैचेस में अश्विन ने आउट किया था लबुशन को, और जब अश्विन नहीं था तो भाई ने 72 बना दिए थे। उसके बाद में ग्लेन मैक्सवेल है, बॉलिंग कराता हुआ आपको दिख जाएगा, बैटिंग से शायद उतना कुछ ना करे, बट बॉलिंग से आई थिंक एक से दो विकेट मैक्सवेल के नाम यहाँ से आ सकते हैं। बाकी एलेक्स कैरी है, विकेट कीपर में आपके पास में ऑलरेडी के एल राहुल है, तो कैरी का उतना कुछ जरूरत पड़ेगा नहीं। कैमरन ग्रीन है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा एज एन ऑलराउंडर, आपके लिए सेफ पिक तो बनता है। बाकी Pat Cummins, Hazlewood, Zampa and Starc, ये हो जाते हैं कुछ प्लेइंग इलेवन यहाँ से, ठीक है। अब स्पिनर्स की बात आए तो ऑस्ट्रेलिया मैक्सवेल और जैम्पा से यहाँ से और करा सकती है जब स्पिन को मदद मिलेगी। बाकी आपको कमिंस, हेजलवुड, स्टार्क और ग्रीन यहाँ से डालते हुए दिख जाएंगे। अब स्टार्क के तो मेरे को कहने की जरूरत नहीं कि स्टार्क भाई साहब वर्ल्ड कप में क्या ही आग लगाता है बढ़िया तरीके से, नहीं अच्छे खासे विकेट निकालता है, तो ऑब्वियसली मस्ट पिक रहेगा। और लेफ्ट आर्म पेस वैसे इंडिया के अगेंस्ट में। उसके बाद में जैम्पा ले सकते हो, जैम्पा का भी रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। आपको रिस्क लेना पड़ेगा कमिंस और हेजलवुड के ऊपर, ठीक है, या तो इन दोनों में से एक को ले पाओगे या फिर आपको ये मिस आउट करने पड़ेंगे। बाकी इधर से बॉलिंग कौन कौन करेगा, Starc, Zampa, Hazlewood, Cummins, Green और उसके बाद में मैक्सवेल। तो कुल मिलाकर यहाँ से भी आपको छः बॉलर्स यूज होते हुए दिख सकते हैं। अब आते हैं ज़रा ऑस्ट्रेलिया के बेंच प्लेयर के ऊपर। सीन एबट है इनके पास में, इंग्लिश है, स्टोइनिस है, हेड है। हेड खेलेगा नहीं, स्टोइनिस के मेरे को चांसेस कम लग रहे हैं। इंग्लिश या कैरी में से आपको कोई एक खेलता हुआ नजर आएगा और सीन एबट के भी चांस यहाँ से कम ही है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया अपने मेन पेसर्स के साथ में खेलना चाहिए जो कि स्टार्क, हेजलवुड और कमिंस यहाँ से रहने वाले हैं। अगर स्टोइनिस खेलेगा तो वो आएगा सीधा ग्रीन की जगह पर, जिसके चांस ऑब्वियसली थोड़े से कम हो जाते हैं। ग्रीन ने अगर किसी की जगह खाई है ना ऑस्ट्रेलियन टीम में तो वो है मार्कस स्टोइनिस। बाकी अब बात करें अपने भाई प्रैक्टिस स्कोर कार्ड की, बता देता हूँ कैसा कुछ किया था ऑस्ट्रेलिया ने। तो तीन अक्टूबर को इनका मैच हुआ था पाकिस्तान के अगेंस्ट में, जो काफ़ी ज़्यादा हाई स्कोरिंग रहा था, जिसमें वार्नर ने अड़तालीस बनाए, मार्श ने बनाए इकतीस, लबुशन के थे उस मैच में चालीस रन, मैक्सवेल ने उस मैच में अच्छी खासी बैटिंग की थी, सतहत्तर रन बनाए थे, ग्रीन के पचास आए थे और इंग्लिश के थे अड़तालीस। एक तरीके से पूरी ऑस्ट्रेलियन टीम ही चल गई थी। बाकी मार्श के दो विकेट थे बॉलिंग डालते वक्त, लबुशन ने बॉलिंग डाली थी, तीन विकेट थे, बट लबुशन आज बॉलिंग कराता हूँ आपको मोस्ट प्रोबेबली नहीं दिखेगा। कमिंस के तीन विकेट और एक एक विकेट मैक्सवेल और यहाँ से सीन एबट का था। थर्टी ऑफ सितंबर को मैच हुआ था, ऑस्ट्रेलिया वन सिक्सटी सिक्स, नीदरलैंड को एटी फोर पर सिक्स किया था। हालांकि इस मैच का कोई रिजल्ट आया नहीं। बाकी Steven Smith fifty five, Alex Carey twenty eight और उसके बाद में कैमरन ग्रीन के थे इस मैच में थर्टी फोर, मिचेल स्टार्क के थे तीन विकेट, एक विकेट मार्श का था, एक एबट का था और एक यहाँ से लबुशन का था। इनकेस अगर ज़रूरत पड़ी तो लबुशन बॉलिंग कर सकता है, बट उस चीज़ के चांस काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। अब अगर बात करें अपने वेन्यू स्टार्ट्स की, ऑस्ट्रेलिया के लिए ग्राउंड बहुत बढ़िया रहा है, छः में से उन्होंने पाँच मैचेस जीते हैं और वो सिर्फ अब तक एक ही मैच हारे हैं। वहीं अगर मैं इंडिया की बात करूं तो उनका रिकॉर्ड थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी है, पिछले दो मैच इंडिया इस ग्राउंड पर नहीं जीत पाई है जो ओडीआई के हुए।
एक तो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट में था, ठीक है, जिसमें कि 14 मैच हुए, सात जीते हैं, छः हारे हैं, एक मैच इनका नो रिजल्ट है और ऑस्ट्रेलिया के छः में से पाँच जीते हुए हैं, एक ही मैच ही अब तक हारे हैं इस ग्राउंड पर। रन्स की बात करें तो विराट कोहली इस ग्राउंड पर भाई 42 का एवरेज है, जिसका खराब रिकॉर्ड है वो है रोहित शर्मा, छः मैच में मात्र 140 रन है, 23 का एवरेज है। हार्दिक पांड्या दो मैच में 123, उन्होंने दोनों मैच में रन बनाए, एक में बनाए थे तकरीबन 40 रन और एक में बनाए थे 83 रन। अब आते सीधा हेड टू हेड के ऊपर। बॉलिंग रिकॉर्ड भी कोई इतना ज़्यादा है नहीं यहाँ पर, ठीक है ना, सबने एक एक दो दो मैचेस खेले। बाकी अगर बात करें हेड टू हेड सेक्शन से तो 149 मैचेस हो चुके हैं, 56 जीते इंडिया ने, 83 यहाँ से जीते ऑस्ट्रेलिया की टीम ने और 10 मैच है नो रिजल्ट। और अगर ओवरऑल बात की जाए तो भी ऑस्ट्रेलिया आगे है वर्ल्ड कप में इंडिया से। बाकी रोहित शर्मा 59.79 के एवरेज रहते हैं। दो प्लेयर्स की बात ना हो तो कैसे काम चलेगा। रोहित शर्मा विराट कोहली अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया जब मैचेस होते हैं तो बहुत कुछ बढ़िया करते हैं। विराट कोहली का दोनों में अच्छा परफॉर्मेंस है, चाहे हेड टू हेड हो चाहे फिर वेन्यू हो। रोहित शर्मा का हेड टू हेड में तो बहुत बढ़िया, बट वेन्यू में आपने देखा कि एवरेज ज़्यादा कुछ अच्छा था नहीं, छः मैच में मात्र 140 रन थे। स्टीवन स्मिथ का एवरेज भी 50 प्लस का रहता है। उसके बाद में आता है वार्नर, 24 मैच में 1100 रन है, 51 का एवरेज वार्नर का है, अभी अच्छी फॉर्म में भी दिख रहा है। उसके बाद में ग्लेन मैक्सवेल उनतीस मैच में 926 रन है, 35 के एवरेज के साथ में। मैक्सवेल थोड़ा सा ठीक ठाक सा रहा है अगेंस्ट इंडिया बैटिंग से। जडेजा है इकतीस इनिंग में 566, जडेजा के तो रन ना ही देखे तो अच्छा है। हार्दिक पांड्या 11 मैच में वन फाइव फोर्टी सिक्स रन है, 54 के एवरेज के साथ में। और के एल राहुल है 14 मैच में 528 रन, 48 के एवरेज के साथ में। तो ये रहते हैं हमारे हेड टू हेड लीडर जो बैटिंग से आते हैं, जिसमें Rohit Sharma, Virat Kohli, Steven Smith, Warner must pick रहने वाले हैं। मैक्सवेल क्योंकि एज एन ऑलराउंडर रहेगा। उसके अलावा अगर बात की जाए तो जडेजा या हार्दिक पांड्या में से कोई एक और उसके बाद में के एल राहुल अपने पास में विकेट कीपर में मस्ट पिक, ठीक है। बॉलर सेक्शन की बात करें तो उसमें सबसे ऊपर नाम आता है शमी का, इसीलिए बोल रहा हूँ इनकेस अगर खेलता है शमी तो मिस मत करना, ठीक है। मोस्ट प्रॉब्ली खेलेगा नहीं, बट अगर खेलता है तो टीम में रखना जरूरी है। तेईस मैच में अड़तीस विकेट है। उसके अलावा जैम्पा है इक्कीस मैच में चौंतीस विकेट के साथ में। जैम्पा को मार भी बहुत पड़ती है अगेंस्ट इंडिया, बट विकेट निकाल लेता है बंदा। जडेजा उनतालीस इनिंग में चौंतीस विकेट्स के साथ में। कुलदीप यादव बीस मैच में उनतीस विकेट्स है। स्टार्क की बात की जाए तो भाई सत्रह मैच में छब्बीस विकेट है इसके अगेंस्ट यहाँ से इंडिया जब बात करते हैं। उसके बाद में कमिंस है उन्नीस मैच में छब्बीस विकेट के साथ में। बुमराह का भी सेम है, उन्नीस मैच में ही छब्बीस विकेट्स है। और अश्विन है यहाँ से सत्रह मैच में बीस विकेट। और अभी हाल फिलहाल जब सीरीज हुई थी तो अश्विन ने विकेट्स निकाले थे अगेंस्ट यहाँ से, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया। और ज़्यादातर आउट किसको किया था, वार्नर हुआ यहाँ से, ठीक है। उसके बाद में लबुशन हुआ, उनके विकेट ज़्यादा निकाले। बाकी अगर बात करें अपने भाई वर्ल्ड कप परफॉर्मेंस कैसा रहता है प्लेयर्स का, ये तो हो गई हेड टू हेड और वेन्यू की बातें, किसका अच्छा था भाई किसका नहीं था परफॉर्मेंस। अब आते हैं जरा वर्ल्ड कप में कैसा करते हैं, ये डिसेंट देखना, ठीक है, ज़्यादा दिल पर मत लगाना वर्ल्ड कप के परफॉर्मेंस को। विराट कोहली का रहता है 46 का एवरेज ओडीआई वर्ल्ड कप की जब बात करें 26 इनिंग में 1030 रन है। वार्नर के 18 मैच में 992 रन देखने को मिलते हैं। रोहित शर्मा 17 मैच में 978 रन है। और ये एवरेज इतना ज़्यादा बढ़ा हुआ क्यों है, क्योंकि 2019 के वर्ल्ड कप में भाई ने आग लगा दी थी बढ़िया तरीके से। बाकी स्टीवन स्मिथ है 20 मैच में 834 रन के साथ में 46 का एवरेज। मैक्सवेल 16 मैच में है 501 जिसमें एक सेंचुरी भी शामिल है और 38 का एवरेज है। एलेक्स कैरी 9 मैच में 375, 62 का एवरेज है, हालांकि तीन बार नॉट आउट भी रहा है तो एवरेज थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, बट हाँ रन अच्छे बनाए। बाकी के एल राहुल 9 मैच में 361, 45 के एवरेज के साथ में, तो ये रहता है बाकी वर्ल्ड कप परफॉर्मेंस। अब सबसे जो बढ़िया लगता है ना वो लगता है स्टार्क का, 18 मैच में भाई ने 49 विकेट्स निकाल रखे हैं, 18 मैच में 49 विकेट है स्टार्क के नाम। शमी 11 इन मैचेस में 31 विकेट, दो स्टार बॉलर्स वर्ल्ड कप के। कमिंस है 12 मैच में 19 विकेट जो काफ़ी डिसेंट है। बुमराह का देखा जाए 9 मैच में 18 विकेट बुमराह के भी है वर्ल्ड कप में। उसके बाद में अश्विन है 10 मैच में 17 विकेट और जडेजा है 10 मैच में 11 विकेट्स के साथ में। तो ये हो जाता है हमारा कुछ जो आज के लिए वर्ल्ड कप परफॉर्मेंस अब सब चीज़ें रहती है। बात करें अपने प्लेयर बैटल की, भाई प्लेयर बैटल क्या है और क्या नहीं है, तो उसमें प्लेयर बैटल में Alex Carey against Kuldeep Yadav कुछ ज़्यादा ही आउट हुआ है भाई साहब, 63 बॉल में 5 बार विकेट दे चुका है। शमी के अगेंस्ट में 2 बार आउट हुआ है, बट ज़्यादा बड़ी दिक्कत रहेगी यहाँ से Kuldeep Yadav. Steven Smith against Shami 4 बार आउट हुआ है, अगेंस्ट हार्दिक पांड्या 26 बॉल में 3 बार आउट हो चुका है। उसके अलावा ग्लेन मैक्सवेल है, अगेंस्ट शमी 3 बार आउट हुआ है, कुलदीप यादव के अगेंस्ट में 2 बार आउट हो चुका है और बुमराह के अगेंस्ट में भी 2 बार आउट हुआ है। बाकी मार्कस स्टोइनिस अगेंस्ट शमी 3 बार आउट, डेविड वार्नर भी शमी के अगेंस्ट में 3 बार आउट हुआ है बट 88 बॉल्स में। लबुशन अगेंस्ट अश्विन 14 बॉल में 2 बार आउट हो चुका है और बुमराह के अगेंस्ट में 56 बॉल में 2 बार आउट हुआ है, ठीक है। उसके बाद में कैमरन ग्रीन है जो अगेंस्ट कुलदीप यादव 19 बॉल में 2 बार आउट हो चुका है। तो कुलदीप यादव के अगेंस्ट में मेरे को दिख रहा है कि भाई यहाँ से कैमरन ग्रीन और एलेक्स कैरी बड़ा खराब खेलते हैं, ठीक है। उस और इनकेस अगर स्पिन हुई अच्छी खासी तो दोनों फ्लॉप हो सकते हैं आज के लिए। उसके बाद में विराट कोहली है जो अगेंस्ट हेजलवुड थोड़ा सा भाई यहाँ से है, अब ऐसा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ मैं आज के लिए कि आउट होगा विराट कोहली, रन्स बना सकता है बट है तो सही। तो ग्रैंड लीग में ज़रूर आप एक ये रिस्क ले लेना कि भाई हेजलवुड को आप, सॉरी जब ना विराट कोहली को आप ड्रॉप करके ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में नहीं। हेजलवुड ने 4 बार आउट किया, जैम्पा ने 4 बार आउट किया बट 197 बॉल्स में, तो अगर 197 बॉल में है ठीक ठाक है, ठीक है, बहुत ज़्यादा कुछ खास नहीं बट डिसेंट है। उसके अलावा के एल राहुल है अगेंस्ट एडम जैम्पा, ये भी 4 बार आउट हुआ है 113 बॉल में। स्टार्क के अगेंस्ट में 2 बार विकेट दिए 92 बॉल्स में। उसके अलावा रोहित शर्मा है, ये भी अगेंस्ट जैम्पा 3 बार आउट हो चुके हैं 93 बॉल्स में। स्टोइनिस ने 2 बार आउट किया है। स्टार्क ने बहुत ज़्यादा परेशानियां खड़ी नहीं की है रोहित शर्मा के लिए, ठीक है। अ, 87 बॉल में 2 बार, वरना हम देखते हैं कि इंडियन ओपनर जल्दी चलते बनते हैं जब भी एक अच्छा लेफ्ट आर्म पेसर देखने को मिलता है सामने, बट स्टार्क का वैसा नहीं हुआ है। स्टार्क हालांकि विकेट निकाल सकता है शुरुआत में, मोस्ट प्रोबेबली वो ईशान किशन होगा या फिर शुभमन गिल। रोहित शर्मा ठीक ठाक खेल लेता है स्टार्क को, 87 बॉल में सिर्फ 2 ही बार आउट है। उसके अलावा Hardik Pandya against Cummins thirty eight ball में 2 बार आउट हुआ है। जैम्पा की बात करें तो भी 2 बार आउट किया है जैम्पा ने। Shubman Gill against Starc 39 ball में 2 बार आउट हो चुका है देखो, और जैम्पा के अगेंस्ट में 47 बॉल में 2 बार आउट है, और दोनों के अगेंस्ट में स्ट्राइक रेट भी थोड़ा कम ही देखने को मिलता है।
तो ये हमारे प्लेयर बैटल। अब आ जाते हैं अपनी टीम के ऊपर, My11Circle की टीम। और वापस से याद दिला दूं, My11Circle पर आप एक रुपये में एक करोड़ जीत सकते हो, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से जाके डाउनलोड कर लेना। आपका रजिस्टर करने के एक घंटे के अंदर अंदर यही एंट्री फीस रहेगी, वरना फिर बाद में बढ़ जाएगी, ठीक है। और बाद में अगर बढ़ जाए तो फिर मेरे को नहीं बोलना, मैं आपको पहले ही ऑफर के बारे में बता रहा हूँ। तो जल्दी से जाके डाउनलोड करो और अपनी मैं ग्रैंड लीग ज्वाइन कर लो। साथ साथ जब आप फर्स्ट deposit करोगे तो भी आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश भी देखने को मिलेगा, ठीक है, बीस परसेंट एक्स्ट्रा पैसा। बात करें देखो अपनी टीम की, टीम में मैंने केएल राहुल को रखा है, विराट कोहली, रोहित शर्मा, डेविड वार्नर, उसके बाद में स्टीवन स्मिथ है, जडेजा, मैक्सवेल, मार्श को पिक किया हुआ है, बुमराह है, कुलदीप यादव है, स्टार्क है। मैक्सवेल को वाइस कैप्टन, बस वही है रीज़न कि भाई बैटिंग से थोड़े बहुत अगर बीस तीस भी बना गए तो ठीक है, एंड साथ साथ एक से दो विकेट, इसी वजह से वाइस कैप्टन है। बाकी आप विराट कोहली के vice captain and vice captain Steven Smith के साथ में भी जा सकते हो। तो ये हो जाती है आज के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो। एंड ग्रैंड लीग के टीम्स एंड प्रेडिक्शंस मैं बताऊंगा लाइव सेशन में, तो ज्वाइन कर लेना मैच से एक घंटे पहले, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।